Hello guys, welcome back to our YouTube channel. तो इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे class 8 का maths NCERT chapter number 11 mensuration exercise 11.2 का क्वेश्चन नंबर 6। क्वेश्चन नंबर 6 है हमारे पास, find the area of a rhombus whose side is 6 centimetre and whose altitude is 4 centimetre. If one of its diagonals is 8 centimetre long, find the length of the other diagonals. तो इस क्वेश्चन के अंदर आपको क्या करना है, find the area of a rhombus. Rhombus का एरिया आपको फाइंड करना है जिसकी साइड आपको गिवन है 6 सेंटीमीटर और एल्टीट्यूड गिवन है। एल्टीट्यूड मींस क्या होता है, एल्टीट्यूड मींस होता है परपेंडिकुलर, जो हाइट होती है ना वो होता है हमारा एल्टीट्यूड। परपेंडिकुलर होती है, परपेंडिकुलर हाइट जिसे कहते हैं वो एल्टीट्यूड होती है हमारी, वो गिवन है आपको 4 centimetre and one of its diagonals आपको गिवन है, वन ऑफ इट्स डायगोनल जो है वो 8 सेंटीमीटर लॉन्ग है and length of other diagonals, और आपको फाइंड ये भी करना है अदर डायगोनल्स। देखो एक तो फाइंड करना है आपको area of a rhombus, find the area of a rhombus, ठीक है, और एक आपको फाइंड करना है यहां पर देखो एरिया ऑफ रोम्बस, और एक फाइंड करना है आपको लेंथ ऑफ अदर डायगोनल्स, दूसरी डायगोनल्स की जो लेंथ होगी वो आपको फाइंड करनी है। तो दो चीजें यहां पर आपको फाइंड करनी है। तो सिंपल है, सबसे पहले हम क्या करेंगे यहां पर, सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि हमारा जो रोम्बस का एरिया निकलता है वो दो टाइप से निकलता है, क्लियर है। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, यहाँ पर फिगर ड्रॉ कर लेता हूं मैं आपके लिए रोम्बस का, कि रोम्बस का फिगर कैसा होता है। तो देखो स्क्वायर और रोम्बस ये दोनों सेम होते हैं, है ना, जो इनकी साइड्स होती है वो इक्विवेलेंट होती है। Square sides, sides of square जो होती है, ऑल साइड्स स्क्वायर की क्या होती है हमारी, इक्विवेलेंट होती है। वही सेम प्रॉपर्टी हमारी रोम्बस की होती है कि जो ऑल साइड्स होती है ये रोम्बस के अंदर भी इक्विवेलेंट होती है। बट डिफरेंस क्या होता है स्क्वायर और रोम्बस के अंदर, हमारी डायगोनल्स जो होती है स्क्वायर के अंदर तो इक्विवेलेंट होती है और डायगोनल्स जो रोम्बस के अंदर होती है वो अनइक्वल होती है। मतलब डायगोनल और डायगोनल, ये डायगोनल 1 है, डायगोनल 2 है, ये दोनों क्या होंगी, डिफरेंट होगी। जबकि स्क्वायर के अंदर हमारी डायगोनल्स क्या होती है, सेम होती है, ठीक है। तो स्क्वायर और रोम्बस के अंदर यही एक सिंपल सा हमारा क्या है, डिफरेंस है। बाकी स्क्वायर्स के अंदर भी आपकी ऑल साइड्स जो होती है, फोर साइड्स होती है स्क्वायर के अंदर, ये हमारी इक्विवेलेंट होती है और रोम्बस के अंदर भी इक्विवेलेंट होती है। तो यहाँ पर रोम्बस मैंने आपको फिगर ड्रॉ कर दिया है यहाँ पर, और यहाँ पर आपको बोल रखा है 6 सेंटीमीटर का रोम्बस है हमारा, तो 6 सेंटीमीटर ये सभी साइड्स होगी, ये भी 6 सेंटीमीटर है, ये भी 6 सेंटीमीटर है, ये भी 6 सेंटीमीटर है, ठीक है। तो 6 सेंटीमीटर का हमने रोम्बस ड्रॉ कर लिया है। अब यहाँ पर बोल रखा है हुज एल्टीट्यूड इज 4 सेंटीमीटर, जिसकी एल्टीट्यूड क्या है हमारी 4 सेंटीमीटर है। अब एल्टीट्यूड क्या होती है, परपेंडिकुलर होता है। क्या होता है, परपेंडिकुलर जो हाइट होती है उसको बोलते हैं एल्टीट्यूड। अब देखो यहाँ पर ये रोम्बस बना हुआ है, तो रोम्बस को मैंने थोड़ा सा टिल्ट किया हुआ है, देखो ये परपेंडिकुलर नहीं है, ध्यान रखना। अगर मैं इसकी परपेंडिकुलर ड्रॉ करता हूँ, यहाँ से लेके यहाँ तक की हाइट अगर मेजर करता हूँ, मतलब ये दो अगर पैरेलल साइड्स है, ये वाली साइड्स और ये वाली साइड्स, ये दोनों पैरेलल साइड्स है। अब इन पैरेलल साइड्स के बीच में जब मैं परपेंडिकुलर ड्रॉ करूंगा, परपेंडिकुलर ऐसे आएगा, देखो ये बिल्कुल ये, ये परपेंडिकुलर है। परपेंडिकुलर मीन्स यहाँ पर क्या बनता है, 90 डिग्री बनता है, ये होता है परपेंडिकुलर। इसको ये आपको गिवन है एल्टीट्यूड 4 सेंटीमीटर।
क्लियर है? ध्यान से समझना, देखो ये आपको गिवन है 4 सेंटीमीटर। अब इस क्वेश्चन के अंदर आपको क्या बोला गया है कि एरिया ऑफ रोम्बस आप कैलकुलेट करो और एक अदर डायगोनल्स जो है उसकी लेंथ आपको फाइंड करनी है। तो सिंपल सी बात है, यहाँ पर आपको क्या करना होगा, एरिया ऑफ रोम्बस आपको आना चाहिए, दो तरीके से निकाला जाता है एरिया ऑफ रोम्बस, ठीक है। एरिया ऑफ रोम्बस को हम दो तरीके से निकाल सकते हैं। अब कैसे दो तरीके? फॉर एग्जाम्पल एक तो है हमारे पास में half into diagonal one into diagonal two, इस फॉर्मूले का यूज करके। लेकिन यहां पर रिक्वायरमेंट है कि आपको दोनों डायगोनल्स गिवन होनी चाहिए, ठीक है। Both diagonals are given, both diagonals are given, then आप इस फॉर्मूले का यूज कर सकते हो। अगर डायगोनल्स दोनों आपको गिवन नहीं है तो आप इस फॉर्मूले का यूज करके एरिया ऑफ रोम्बस आप नहीं निकाल सकते हो, ठीक है। तो एक एरिया ऑफ रोम्बस तो आपका इस तरीके से निकलेगा, एक एरिया ऑफ रोम्बस आपका कैसे निकल सकता है, एक और फॉर्मूला मैं आपको बता देता हूँ। एरिया ऑफ रोम्बस आपका कैसे निकल सकता है, एक निकल सकता है simple formula base into height, base into height, height जो होती है परपेंडिकुलर। तो अब यहां पर देखो, इस वाले फिगर को देखो, आपको जो गिवन है वो चीजें मैंने यहां पर लिख रखी है। तो आपको क्या दिया हुआ है सिंपल, तो ये वाला फॉर्मूला पहले लगेगा आपका एरिया ऑफ रोम्बस, ठीक है। तो इससे आप एरिया ऑफ रोम्बस निकालोगे, half into diagonal one into diagonal two से आप नहीं निकाल सकते हो, क्योंकि हमारे को एक डायगोनल्स गिवन नहीं है यहाँ पर। तो क्योंकि हमारे को एक डायगोनल्स तो यहाँ पर क्या करनी है, निकालनी है हमारे को, ये वाली डायगोनल तो हमारे को निकालनी है, एक डायगोनल गिवन है। तो हम क्या करेंगे, देखो हमारी स्ट्रेटेजी क्या रहेगी कि एरिया ऑफ रोम्बस सबसे पहले निकालो बेस इंटू हाइट में रखकर। बेस क्या होगा, जैसे कि फॉर एग्जांपल ये रोम्बस है, इसके अंदर अगर मैं बेस की बात करूं तो बेस सिक्स सेंटीमीटर होगा, सिंपल सी बात है। तो बेस हमारा सिक्स सेंटीमीटर हम रखेंगे, ठीक है, सिक्स सेंटीमीटर रखेंगे इंटू हाइट। हाइट कितने गिवन है, हाइट मींस एल्टीट्यूड जो होती है वो हाइट होती है परपेंडिकुलर हाइट। ये कितनी गिवन है आपको, फोर सेंटीमीटर है, तो सिक्स इंटू फोर कर देंगे हम, ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर स्क्वायर हमारा एरिया कैलकुलेट हो जाएगा रोम्बस को, ठीक है। चलो एरिया ऑफ रोम्बस करने के बाद मैं ये सब रफली कर रहा हूं, मैं अभी अभी पूरा अच्छे से अपन फेयर आउट करेंगे। अब ये निकालने के बाद में हम क्या करेंगे, ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर स्क्वायर को इसके इक्विवेलेंट में रख देंगे, जो एरिया ऑफ रोम्बस होता है ना। अब देखो एरिया ऑफ रोम्बस तो हमारा आ चुका है ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर स्क्वायर। इस ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर स्क्वायर को हम एरिया ऑफ रोम्बस के इक्विवेलेंट में रख सकते हैं ना यहाँ पर, और ये क्या होगा, half into diagonal one into diagonal two से हमारी डायगोनल्स टू भी निकल जाएगी। बात समझ में आ रही है? तो एक तरह से इन दोनों फॉर्मूले का यूज करके हम इस क्वेश्चन को क्रैक करेंगे, ठीक है। तो चलिए हम फेयर आउट करते हैं इस क्वेश्चन का। तो क्या करेंगे, हमारे को जो जो गिवन है सबसे पहले वो लिख लेते हैं हम। तो आपको गिवन है यहाँ पर आंसर हम करने जा रहे हैं, तो एरिया ऑफ रोम्बस एक तरह से हम कैलकुलेट कर लेते हैं, या रोम्बस की आपको सबसे पहले क्या गिवन है, साइड। तो side of rhombus, side of rhombus ये आपको गिवन है सिक्स सेंटीमीटर क्लियर है? एल्टीट्यूड भी आपको गिवन है रोम्बस की तो एल्टीट्यूड भी लिख लेते हैं। एल्टीट्यूड या हाइट कहो, बात एक ही है। एल्टीट्यूड ऑफ रोम्बस ये आपको गिवन है फोर सेंटीमीटर क्लियर है? और if one of its diagonals is eight centimetre और डायगनल्स भी आपको गिवन है रोम्बस की तो डायगनल्स ऑफ रोम्बस जो गिवन है वो सबसे पहले लिख लो, ठीक है? डायगनल्स ऑफ रोम्बस ये एट सेंटीमीटर आपको गिवन है, ये भी हमने लिख लिया। चलो अब एरिया ऑफ रोम्बस सबसे पहले तो निकालते हैं हम। तो एरिया ऑफ रोम्बस जब हम कैलकुलेट करेंगे तो क्या आएगा? एरिया ऑफ रोम्बस क्या होता है? ये वाला फॉर्मूला लगाएंगे सबसे पहले, base into height. Base into, आप हाइट नहीं लिख के एल्टीट्यूड लिख लो, वो ज़्यादा अच्छा रहेगा। एल्टीट्यूड मीन्स क्या होता है? परपेंडिकुलर, हाइट कुछ भी हो सकती है, ठीक है। तो बेस इंटू एल्टीट्यूड लिखो हाइट की जगह। बेस देखो क्या गिवन है आपको, बेस यहाँ पर मैंने आपको बताया फिगर ड्रॉ करके सिक्स सेंटीमीटर, और एल्टीट्यूड क्या गिवन है यहाँ पर four centimetre. Simple, six into four जब हम करेंगे तो क्या आएगा हमारा ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर स्क्वायर। अब हमारा एरिया ऑफ रोम्बस कैलकुलेट हो चुका है। अब area of rhombus 24 centimetre square हो चुका है। अब हमें डायगोनल भी निकालनी है। डायगोनल्स ऑफ रोम्बस आपको दी हुई, एक डायगोनल्स आपको दी हुई थी रोम्बस की, मतलब हम इसको बोल सकते हैं डी वन आपको गिवन है, डी टू थोड़ी ना गिवन है। तो डी टू के लिए हम क्या करेंगे, वापस से एरिया ऑफ रोम्बस लगाएंगे, ठीक है। एरिया ऑफ रोम्बस लगाएंगे। एरिया ऑफ रोम्बस क्या होता है, एक फॉर्मूला होता है half into diagonal one into diagonal two. अब देखो यहां पर तो आप क्या करो, यहां पर लिख लो एरिया ऑफ रोम्बस आपको गिवन है 24 सेंटीमीटर स्क्वायर, और इसके नीचे लिखो फॉर्मूला। एरिया ऑफ रोम्बस का एक और फॉर्मूला क्या होता है, half into diagonal one into diagonal two. Half multiplication में diagonal one into diagonal two is equals to 24 centimetre square. तो हाफ हम कर सकते हैं, डायगोनल वन कितनी है, डायगोनल वन गिवन है आपको 8 सेंटीमीटर, बट डायगोनल टू हमारे को निकालनी है, तो हम डायगोनल टू की जगह डायगोनल टू ही रखेंगे। अब देखो टू फोर जा एट, क्लियर है, और इस फोर को हम ट्रांसपोज करेंगे, देखो मल्टीप्लिकेशन के अंदर है तो ये क्या हो जाएगा हमारा डिवाइड में चल जाएगा। तो 24 सेंटीमीटर स्क्वायर, 4 सेंटीमीटर हमारा डिवाइड में, ठीक है। देखो फोर सिक्स जा 24 एंड सेंटीमीटर से एक सेंटीमीटर कट हो जाएगा, दो सेंटीमीटर है ना ऊपर, तो क्या आ जाएगा हमारा सिक्स सेंटीमीटर। तो डायगोनल हमारी कितनी आ गई, सिक्स सेंटीमीटर। तो एक डायगोनल हमारी क्या आ गई, सिक्स सेंटीमीटर। देखो एक डायगोनल हमारी क्या थी, एट थी, एट सेंटीमीटर, और एक डायगोनल हमारी आ चुकी कितनी, सिक्स सेंटीमीटर। तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं, यहाँ स्टेटमेंट के तौर पर लिख दो, क्या लिख सकते हैं अपन, hence the length of the other diagonal, hence the length of the other diagonal is six centimetre. ठीक है, इस तरीके से इस क्वेश्चन को आपको सॉल्व करना है। तो बहुत आसान है, दोनों फॉर्मूलेज का हमने यूज़ किया है, दोनों फॉर्मूलेज आपको लर्न होने चाहिए। अगर दोनों फॉर्मूलेज लर्न है तो आप इजीली क्रैक कर सकते हो, और स्ट्रेटेजी आपको पता होनी चाहिए किस तरीके से इन क्वेश्चन को आपको सॉल्व करना होता है। क्लियर है? फिगर आपको जरूर ड्रॉ करके आना है क्वेश्चन के अंदर, ध्यान रखना। ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा जिससे कि अपकमिंग वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे। Thank you so much.